हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का T S G K class YouTube channel में। दोस्तों, आज है 27 April 2021 और 27 April 2021 के जितने भी Current Affairs हैं वो आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के फर्स्ट रैंड बैंक ने भारत में अपना बिजनेस बंद करने की घोषणा की है? इसका सही जवाब है दक्षिण अफ्रीका। दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका के फर्स्ट रैंड बैंक ने अपनी पहली रिटेल और कमर्शियल ब्रांच मुंबई में खोली थी। इससे पहले अमेरिका का सिटी बैंक भी भारत में अपना बिजनेस बंद करने का फैसला किया है। दक्षिण अफ्रीका की राजधानी प्रिटोरिया प्रशासनिक है और दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा साउथ अफ्रीकन रैंड है और राष्ट्रपति यहाँ के सिरिल रामाफोसा हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चीन ने किस देश को 1.5 लाख कोविड वैक्सीन दान किए हैं? इसका सही जवाब है चीन ने 1.5 लाख कोविड वैक्सीन सीरिया को दान किए हैं। दोस्तों, सीरिया की राजधानी दमिश्क और यहाँ के राष्ट्रपति बशर अल असाद हैं और यहाँ की मुद्रा पाउंड है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने भारत को 80 मैट्रिक टन ऑक्सीजन देने का निर्णय किया है? दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन सी सऊदी अरब। ऑक्सीजन की कमी को पूरा करने के लिए सऊदी अरब से 80 मैट्रिक टन जीवन रक्षक गैस लाई जा रही है। ऑक्सीजन को भेजने का काम अडानी समूह और लिंडे कंपनी के सहयोग से किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने ऑक्सीजन की बचत के लिए लोहा उद्योग बंद करने की घोषणा की है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी पंजाब राज्य। और दोस्तों, पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है और यहाँ के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह हैं और पंजाब राज्य की राज्यपाल बीपी सिंह बदनौर और पंजाब में लोकसभा की 13 सीटें हैं और राज्यसभा की 7 और विधानसभा की 117 सीटें हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया गया है?
दोस्तों, इसका सही जवाब है 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया गया है। दोस्तों, वीपो द्वारा 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाए जाने की घोषणा 1970 में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन की स्थापना के लिए हुए कन्वेंशन को चिन्हित करने के लिए की गई थी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने शील्ड मिशन को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन ए नासा ने। दोस्तों, नासा ने शील्ड मिशन को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, किस पेमेंट बैंक ने अपनी एक दिन की बैलेंस लिमिट एक लाख से बढ़ाकर दो लाख कर दिया है? इसका सही जवाब है option B Airtel payment bank. दोस्तों, एयरटेल पेमेंट बैंक भारतीय एयरटेल की सहायक है। इसकी स्थापना 2016 में की गई थी और इसकी मुख्यालय नई दिल्ली में है और एयरटेल के सीईओ अनुब्रत विश्वास हैं। अगला क्वेश्चन है, किस हाई कोर्ट ने कहा है कि कोरोना की दूसरी लहर के लिए केवल चुनाव आयोग जिम्मेदार है? दोस्तों, इसका सही जवाब है option B Madras high court ने। मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस संजीव बनर्जी ने चुनाव आयोग की तरफ से पेश हुए वकील से कहा कि कोरोना की दूसरी लहर के लिए केवल और केवल चुनाव आयोग जिम्मेदार है। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी के पूर्व डायरेक्टर जगदीश खट्टर का निधन हो गया है? दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन डी मारुति कंपनी के पूर्व डायरेक्टर जगदीश खट्टर का निधन हो गया है। दोस्तों, जगदीश खट्टर ने साल उन्नीस सौ तिरानवे में मारुति उद्योग के डायरेक्टर के रूप में ज्वाइन किए थे। फाउंडर भारत सरकार है और स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी और मारुति का मुख्यालय नई दिल्ली है और इसके सीईओ केनिची आयुकावा हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में कोविड नाइन्टीन से संबंधित जीरो मृत्यु दर्ज की है? इसका सही जवाब है इजराइल में कोविड नाइन्टीन से संबंधित जीरो मृत्यु दर्ज की गई है। दोस्तों, इजराइल की राजधानी जेरूसलम है और यहाँ की मुद्रा इजरायली शेकेल है और यहाँ के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हैं। अगला क्वेश्चन है, किस इस्लामिक देश के स्कूलों में रामायण और महाभारत पढ़ाई जाएगी?
दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, सऊदी अरब के स्कूलों में रामायण और महाभारत पढ़ाई जाएगी। सऊदी अरब ने छात्रों के लिए अपने नए पाठ्यक्रम में रामायण और महाभारत को शामिल किया है। यहाँ की राजधानी रियाद है और मुद्रा सऊदी रियाल है। और दोस्तों, यहाँ के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान हैं। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए भारत को 135 करोड़ रुपए की फंडिंग की है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, गूगल कंपनी ने। दोस्तों, गूगल की संस्थापक लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन हैं और इसकी स्थापना उन्नीस में की गई थी। दोस्तों, गूगल की मुख्यालय कैलिफोर्निया अमेरिका में है और इसके सीईओ सुंदर पिचाई हैं और ये भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस कब मनाया गया है? इसका सही जवाब है अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस 25 अप्रैल को मनाया गया है। दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2 अप्रैल 2019 को दुनिया भर में 25 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस के रूप में मनाए जाने के लिए घोषणा की थी। विश्व मलेरिया दिवस भी 25 अप्रैल को मनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डॉक्टर कृष्णमूर्ति संथानम का निधन हुआ है, वे कौन थे? दोस्तों, इसका सही जवाब है डॉक्टर कृष्णमूर्ति संथानम एक वैज्ञानिक थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत के यात्रियों पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, इटली ने। दोस्तों, इराक के बाद इटली ने भी भारत के यात्रियों पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये Current Affairs की वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।